नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। UPTET, CTET, SUPERTET के लिए मॉडल पेपर हम आपको करा रहे हैं। तो इससे पहले हमने मॉडल पेपर नंबर 12 के अंतर्गत पर्यावरण के प्रश्न देखे थे। साइड में आई बटन में पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। आज हम देखेंगे मॉडल पेपर नंबर 13 के बाल विकास यानी कि सीडीपी के जो है वो 30 प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर जो है वो 1 से। सबसे पहला प्रश्न है, इनमें से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है आपको बताना है। अनुकूलित प्रत्यावर्तन का सिद्धांत, निरंतर विकास का सिद्धांत, परस्पर संबंध का सिद्धांत, समान प्रतिमान का सिद्धांत। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो आपका निरंतर विकास का सिद्धांत, परस्पर संबंध और समान प्रतिमान, ये तीनों विकास के सिद्धांत में आते हैं, पर अनुकूलित प्रत्यावर्तन का जो सिद्धांत है ये आपका इसमें नहीं आता है। तो यही आपका पहला वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। ये सिद्धांत आपका अधिगम से संबंधित है, ना कि विकास से। तो आप क्या कहेंगे, अगर यहाँ पर अधिगम पूछा गया होता तब आपका यह ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाता। तो आपका पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ कि मूल प्रवृत्तियों को 14 प्रकार से किसने जो है वो वर्गीकृत किया है। बहुत ही आसान सा प्रश्न है। ड्रेवर, मैकडूगल, थॉर्नडाइक या वुडवर्थ। वैसे प्रश्न यहाँ पर और ज्यादा जब डिटेल में पूछा जाता है तो जो इनकी मूल प्रवृत्तियां हैं उसके संवेग जो है उनसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन मूल प्रवृत्तियां नहीं है या इनमें से कौन संवेग नहीं है। तो जो 14 हैं वो आपको अगर पता होंगे तो आप आसानी से यहाँ से जो प्रश्न आएंगे वो कर ले जाएंगे। आंसर की बात करते हैं तो मैकडूगल आपका जो है वो सही हो जाएगा। मूल प्रवृत्तियों को 14 प्रकार से मैकडूगल जो है इन्होंने जो है वो वर्गीकृत किया है, तो आपका यह सही हो जाएगा। मैकडूगल ने एक डेफिनेशन भी दी है, मूल प्रवृत्ति परंपरागत या जन्मजात मनोशारीरिक प्रवृत्ति होती है जो कि प्राणी को किसी विशेष वस्तु को देखने, उसके प्रति ध्यान देने, उसे देखकर एक विशेष प्रकार की संवेगात्मक जो उत्तेजना है उसका अनुभव करने और उससे संबंधित एक विशेष ढंग से कार्य करने या ऐसा करने की प्रबल इच्छा का अनुभव करने के लिए बाध्य करती है। ये इनकी डेफिनेशन है, थोड़ी सी बड़ी है पर आपको मूल प्रवृत्ति वर्ड देखने को मिलेगा तो आप उससे आसानी से पहचान जाएंगे। तीसरा प्रश्न है आपका, एक बालक जो साइकिल चलाना जानता है मोटर बाइक चलाना सीख रहा है, ये उदाहरण जो है वो किसका होगा? क्षैतिज अधिगम अंतरण का, या फिर ऊर्ध्व अधिगम अंतरण का, या द्विपार्श्विक अधिगम अंतरण का, या फिर कोई भी अधिगम अंतरण का नहीं। तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो ऊर्ध्व अधिगम अंतरण जो है आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और बाकी जितने भी ऑप्शन हैं सभी मैंने अलग से बताए हैं। मेन आपको पता होना चाहिए अधिगम अंतरण क्या होता है, मतलब कोई एक पर्टिकुलर चीज आप सीख रहे हैं और दूसरे में अगर वही चीज उपयोग में आ रही है तो वो आपकी कहलाती है सीखने का अंतरण या सीखने का स्थानांतरण। तो ऊर्ध्व अधिगम स्थानांतरण का है कि आपको साइकिल चलाना आता है और उससे और ऊपर लेवल पर अगर मोटर बाइक चलाना सीख रहे हैं तो आप कहेंगे कि वो ऊर्ध्व अधिगम अंतरण का उदाहरण जो है वो हो जाएगा। चौथा प्रश्न है कि अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रेरण जो है वो सीखने वालों की स्मृति को तेज बनाता है, पुराने अधिगम से नए अधिगम को विभेदित करता है यानी कि अलग करता है, एक दिशीय एक दिशीय रूप से सोचने में सीखने वालों को प्रस्तुत करता है या फिर नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रुचि का सृजन करता है। तो अधिगम के प्रकरण में मोटिवेशन क्या काम करता है? बिल्कुल जो भी आपको मोटिवेट किया जा रहा है, जिस भी चीज़ के लिए किया जा रहा है, उसमें आपका इंटरेस्ट पैदा होता है। तो बिल्कुल यहाँ पर वर्ड आपने एक रुचि वर्ड पकड़ा, उससे आप समझ गए होंगे कि नए सीखने वाले में अधिगम के लिए रुचि का सृजन करता है, यही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इस चीज़ को ऐसे भी समझिए कि स्मृति तेज से तो कोई मतलब ही नहीं है कि मेमोरी आपकी तेज हो जाएगी, पुराने अधिगम से नए अधिगम को अलग करने का कोई बात ही नहीं होगी, एक दूसरी रूप से सोचने में सीखने वालों को प्रस्तुत मोटिवेशन से आएगा ही नहीं। मेन चीज़ क्या होती है, जैसे कि आप ऐसे समझिए कि आपका मन नहीं लग रहा है पढ़ाई में और आपको किसी ने मोटिवेट किया कि अगर आप पढ़ाई कर लेंगे तो आपके माँ बाप का सपना पूरा होगा, या आप ये भी कह सकते हैं आपके खुद के जो सपने हैं, जैसे आपने बचपन में सोचा होगा कि मैं हवाई जहाज़ की सफ़र करूँगा, तो आपके पास पैसा होगा तभी आप कर पाएंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, पढ़ाई करनी होगी, नौकरी पाना होना होगा। तो आपने को क्या किया गया, मोटिवेट किया गया उस हवाई जहाज़ का उदाहरण दे करके, और उस उदाहरण से आपके अंदर क्या पैदा हुई, रुचि पैदा हुई उस विषय के प्रति आपको जिसके लिए मोटिवेट किया गया, तो वो रुचि जो है वो क्या करती है, अधिगम के लिए सृजन जो होता है वो नए सीखने वालों के संदर्भ में यहाँ पर आपका डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखते हैं कि कक्षा पाँच के न्यून दृष्टि वाले बच्चे को निम्न स्तर के कार्य के लिए माफ करना उचित है। उसके दैनिक कार्य में उसके माता-पिता तथा मित्रों को सहायता करनी चाहिए, कक्षा में सामान्य रूप से बर्ताव करना चाहिए और ऑडियो सीडी के जरिए सहायता प्रदान करनी चाहिए, कक्षा में विशेष बर्ताव करना चाहिए। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो प्राथमिक स्तर पर न्यून दृष्टि वाले जो बच्चे हों उनको शिक्षा प्रदान करने के लिए ये आवश्यक है कि उनके साथ सामान्य रूप से बर्ताव किया जाए। और यहाँ पर ऑप्शन में देखिए सी वाले में यही कह रहा है कि सामान्य रूप से बर्ताव करना, मेन जो सबसे मेन पॉइंट है वो है ऑडियो सीडी के जरिए सहायता प्रदान करनी चाहिए, क्योंकि जो मेन उद्देश्य ही होता है न्यून दृष्टि वाले जो बच्चे होते हैं उनके लिए ऑडियो विजुअल मेथड यूज किया जाता है। बस सी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला देखते हैं छठा प्रश्न, इनमें से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता जो है वो नहीं है? खेलने की अवस्था, प्रश्न करने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था या दल समूह में रहने की अवस्था। तो पूर्व बाल्यावस्था की पूछा गया है विशेषता इनमें से कौन सी नहीं है। तो बच्चे ऐसी अवस्थाओं में खेलते तो हैं, बिल्कुल खेलते हैं। प्रश्न करने की अवस्था होती है ना, जिज्ञासा बहुत होती है, ये कैसे हो गया, वो कहाँ से आ गया, तो ये भी आपका होता है। अनुकरण करने की अवस्था देखिए होती है, शैशवावस्था में होती है, पर यहाँ पर देखिए बाल्यावस्था ना कह करके पूर्व बाल्यावस्था कहा गया है, तो हम अनुकरण को भी ले सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि कई ऐसे मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने क्या, जो शैशवावस्था का समय ना, जन्म से लेकर छह वर्ष, उसमें तीन से छह वर्ष का जो समय है उसको पूर्व बाल्यावस्था में रख दिया है। वैसे तो हम बाल्यावस्था की जो एज होती है छह से बारह, इसमें स्टार्टिंग के छह से लेकर नौ तक का जो समय उसको रखते हैं पूर्व बाल्यावस्था में। परंतु कुछ मनोवैज्ञानिक है जिन्होंने शैशवावस्था का लास्ट का जो पीरियड है उसको रखा है, तो उस आधार पर अनुकरण करने की अवस्था को भी हम इसमें रखेंगे विशेषता में। पर अगर दल समूह में रहने की अवस्था की बात की जाए तो ये आपकी पूर्व बाल्यावस्था में नहीं आएगी, तो आपका आंसर यहाँ पर डी वाला सही हो जाएगा। ये आप कहेंगे कि बाल्यावस्था में या उत्तर बाल्यावस्था में जो है आपका ज्यादा सही होगा, यानी कि बाद का जो टाइम पीरियड होता है बाल्यावस्था में लास्ट का जो समय होता है, तो डी वाला यहाँ पर सही हो जाएगा। सातवां प्रश्न, इनमें से कौन सा शिक्षण कुशलता से संबंधित है आपको बताना है। श्याम पट पर लिखना, प्रश्नों को हल करना, प्रश्न पूछना या फिर सभी। तो शिक्षण कुशलता से संबंधित आप कहेंगे तो सभी आ जाएंगे। श्याम पट पर लिखना क्या शिक्षण कुशलता से संबंधित नहीं है? प्रश्नों को हल करना भी है, प्रश्न पूछना भी है, तो उपरोक्त सभी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। आठवां प्रश्न कह रहा है कक्षा में जो विद्यार्थी प्रश्न पूछते हैं उन्हें कक्षा के बाद शिक्षक से मिलने की सलाह दी जाए, या फिर कक्षा चर्चा में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, या फिर लगातार प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, या स्वतंत्र रूप से उत्तर ढूंढने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। जो अगर खुद पूछ रहा है विद्यार्थी, उसको नहीं आ रहा है, अगर आप ही उसे उत्तर ढूंढने के लिए दे देंगे तो फिर वो कहाँ से ढूंढ के लाएगा, जब उसे आ नहीं रहा है तभी तो वो आपके पास पूछने आया है। तो आपका डी ऑप्शन तो यहाँ से कट जाएगा, ये आंसर नहीं होगा। कक्षा के बाद शिक्षक से मिलने की सलाह देंगे तो हो सकता हो कि उसको जो डाउट आया है वो आप उस समय जो पढ़ा रहे हैं उसी से ही रिलेटेड आया, उसने तुरंत पूछ लिया, तो आपको आंसर वहां पर तुरंत देना चाहिए ताकि जो भी उसका डाउट है वो क्लियर हो जाए। अब बहुत से डाउट छोटे छोटे बन जाते हैं, फिर उसको इकट्ठा करके फिर वो आपसे बाद में पूछेगा, तो वो बेहतर तरीका नहीं होगा। ए वाला ऑप्शन यहाँ पर कट जाएगा। कक्षा चर्चा में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करेंगे या प्रश्न पूछ रहा है तो प्रश्न के लिए ही प्रोत्साहित करेंगे ना, चर्चा से क्यों आप प्रोत्साहित करेंगे, तो बी भी कट जाएगा। सी वाला यहाँ पर सही होगा, लगातार प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, यही आपका ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। नौवां प्रश्न देखते हैं कि शिक्षा की किंडरगार्टन जो पद्धति है उसका प्रतिपादन जो है वो किसने किया था। चार ऑप्शन है, टीपी नन ने, स्पेंसर ने, फ्रोबेल ने या फिर मॉन्टेसरी ने। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा, शेयर भी करते रहिएगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न हम प्रैक्टिस जो है वो करते रहें। आंसर की बात करते हैं तो किंडरगार्टन पद्धति आप जानते हैं वो दी थी फ्रोबेल ने। सी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। दसवां प्रश्न कह रहा है कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन यहाँ पर जो है वो सही है। सही कथन छांटना है। पहला कह रहा है यदि विद्यार्थियों का बुद्धि स्तर समान है तब भी उपलब्धि में विभिन्नता हो सकती है। दूसरा कह रहा है कि व्यक्तिगत विभिन्नताएं वंशानुक्रम के कारण होती हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने बताया ना काफी बार वंशानुक्रम वातावरण दोनों का मिला जुला रूप या दोनों का सम्मिलित रूप कहीं ना कहीं प्रभावी होता है। सभी बालकों में कुछ भी समानता नहीं होती, बिल्कुल गलत है। व्यक्तिगत विभिन्नताओं के वक्र खींचकर दिखाने पर वह एक दिशा की ओर झुक जाता है, तो ये भी गलत है। पहले ही वाला यहाँ पर सही है कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं से संबंधित कौन सा कथन सही है, तो सही ये है कि यदि विद्यार्थियों का बुद्धि स्तर समान है तब भी उपलब्धि में विभिन्नता हो सकती है। मतलब मान के चलिए, कहने का मतलब है कि एक ही क्लास में दो बच्चे, एक की बुद्धि लब्धि आपने चेक की 130 आ रही, दूसरे की भी चेक की 130 आ रही, और दोनों में अगर टेस्ट कराया जाए तो एक के नंबर अलग आ सकते हैं, दूसरे के नंबर अलग आ सकते हैं। और आपको यही यहाँ पर कहने का प्रयास किया गया है कि बुद्धि स्तर अगर समान भी है तब भी जो उपलब्धि प्राप्त की उन्होंने उसमें विभिन्नता आपको देखने को मिल सकती है। यही यहाँ पर बात की गई थी। ग्यारह प्रश्न कह रहा है बचपन का सांप्रतिक दृष्टिकोण की मान्यता क्या है? बहुत तरीके से बच्चे प्राप्त वयस्कों के बराबर हो जाते हैं, या फिर बच्चों को युवा प्राप्त वयस्कों के रूप में सबसे अच्छा माना जाता है, या बचपन आधारित आधारिक रूप से प्रतीक्षा अवधि है, या बचपन वृद्धि और परिवर्तन की एक अनूठी अवधि है। तो बताइए बचपन का सांप्रतिक दृष्टिकोण क्या होता है? तो आपने खुद ही देखा होगा बचपन की सांप्रतिक दृष्टिकोण के रूप में हम बोलते भी हैं कि बचपन वृद्धि और परिवर्तन की एक अनूठी अवधि के रूप में जानी जाती है। डी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला देखते हैं प्रश्न आपका बारह बारह प्रश्न आपका है कि एक प्रमाणीकृत पठन परीक्षा ले, लेने के लिए पांचवी कक्षा को प्रस्तुत करने में शिक्षक को आधिकारिक परामर्श दिया जाता है कि पहला कह रहा है कि बच्चों को बोलना कि परीक्षण बहुत महत्वपूर्ण है और वह उसमें अच्छा प्रदर्शन करेगा, तो पहले ही आप बच्चों से इस तरीके की अपेक्षाएं रख रहे हैं, तो ये तो आपका पहला ऑप्शन यहाँ से काट दीजिए। दूसरा कह रहा है कि पूर्ववर्ती परीक्षा से प्रधान प्रश्नों को चिन्हित करना और छात्रों को उन्हें उत्तर देने की अनुमति देना, उतना सही नहीं है, पर और भी ऑप्शन देखते हैं। निम्न कोटि के पाठकों को प्रशिक्षण देना, ताकि निम्न कोटि पहले यहाँ पर अब कह दिया गया है तो, तो बाकी आप ऑप्शन पढ़े भी ना, ताकि कक्षा के बाकी बच्चों को किसी तरीके से अच्छा करें, तो बिल्कुल गलत है। चौथा कह रहा है परीक्षण में आने वाले समान प्रकार के प्रश्नों के उत्तर देने के लिए छात्रों को अभ्यास कराना, बस ये आपका सही हो जाएगा। प्रमाणीकृत पठन परीक्षण जो है उसका आयोजन से पहले आवश्यक होता है कि शिक्षक परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है, परीक्षण का जो प्रारूप है, उसके बारे में छात्रों को जानकारी दे दे और अधिक से अधिक प्रश्नों का क्या क्या रहा है अभ्यास कराए। तो यहाँ पर डी वाला आपका ऑप्शन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है एस ओ आर थ्योरी किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया? वाटसन, कोफका, कोहलर, गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो एस ओ आर जो थ्योरी है वो दी गई थी। तो देखिए इसमें ऑप्शन एक्चुअल में थोड़ा गलत दे रखे हैं। यहाँ पर एस ओ आर जो थ्योरी है वो दी थी वुडवर्थ के द्वारा, यहाँ पर ऑप्शन में चारों ही नहीं है, तो वुडवर्थ आप ध्यान ध्यान रखिएगा। और एस से क्या हो जाएगा आपका स्टिमुलस हो जाएगा, ओ से जो है ऑर्गेनिज्म और आर से रिस्पॉन्स, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। और ये जो है वुडवर्थ के द्वारा जो है वो दिया गया था, ऑप्शन में नहीं दे रखा है, तो डायरेक्ट आप वुडवर्थ नाम ध्यान रखिएगा, उसी से ही क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला फोर्टीन प्रश्न आप देखते हैं कि एक छात्र बुद्धिमान है, आप उसके साथ संतुष्ट रहेंगे या फिर उसे अतिरिक्त गृह कार्य नहीं देंगे, तो ये तो बी वाला ऑप्शन काट ही दीजिए।
वह जैसे अधिक प्रगति कर सके उस तरीके से उसे अनुप्रेरित करेंगे, बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। उसके अभिभावक को सूचित करेंगे कि बुद्धिमान है तो नहीं होगा, उसके साथ संतुष्ट रहेंगे नहीं होगा। सी वाला आपका आंसर सही हो जाएगा कि जैसे वो प्रगति कर सकेगा उसके अनुसार उसे दिशा निर्देश देंगे। कई बार देखते हैं ना कि आपको पता होता है कि बच्चा बोलने में बहुत अच्छा है तो मार्स मीडिया का कोर्स करके उस क्षेत्र में जा सकता है, या किसी को पता है आपको कि इसकी साइंस अच्छी है, सोच अच्छा रहता है, तो मतलब उसके अनुसार जैसे वो प्रगति करेगा उसी के अनुसार उसे अनुप्रेरित या अभिप्रेरित जो है वो करेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं कि भाषा विचार प्रक्रिया को प्रभावित ही नहीं करती है, बिल्कुल करती है, तो ऑप्शन काट दीजिए। विचार प्रक्रिया का निर्धारण नहीं कर सकती है, बिल्कुल काट दीजिए। हमारी विचार प्रक्रिया को पूरी तरीके से नियंत्रित करती है, ऐसा भी नहीं कह सकते कि पूरी तरीके से तो नहीं नियंत्रित करती है, हमारी विचार प्रक्रिया को प्रभावित जरूर करती है। बस डी वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। इस तरीके तक आप ऑप्शन काट कर आंसर तक पहुंच सकते हैं। सोलह प्रश्न है कि वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु और घटना के बारे में तार्किक रूप से सोचना शुरू करता है वो इनमें से कौन सी है? संवेदन, प्रौढ़ अवस्था, औपचारिक अवस्था, पूर्व, यहाँ पर पूर्ण नहीं पूर्व होना चाहिए, पूर्व क्रियात्मक अवस्था और मूर्त क्रियात्मक अवस्था। एक्चुअल में एक ही, यानी एक ही अवस्था के बहुत से अलग-अलग नाम है, वैसे इंग्लिश में देखेंगे तो एक ही लिखा देखने को मिलता है। तो बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका मूर्त क्रियात्मक अवस्था सही होगा, जिसमें किसी वस्तु और घटना के बारे में तार्किक रूप से सोचना जो है वो शुरू करता है बच्चा। सात से ग्यारह वर्ष की एज जो है इसमें देखने को मिलती है और ये जो अवस्था होती है उसमें बालक में मानसिक चिंतन, तर्क वितर्क करना, निर्णय लेने जैसे गुणों का विकास होने लगता है। तो आपका मूर्त वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सत्रह प्रश्न कह रहा है बच्चों के बौद्धिक विकास के चार सुस्पष्ट स्तरों को किसने पहचाना था? कोहलबर्ग ने, एरिक्सन ने, स्किनर ने, पियाजे ने। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। तो चार स्तर किसने बताए थे? अभी जो हमने देखे थे बस वो जीन पियाजे जो है उन्हीं के द्वारा बताए गए थे और यही आपका सही हो जाएगा। बौद्धिक विकास के चार स्तर थे और वही यहाँ पर पूछा भी गया है। अठारह प्रश्न है अल्प वयस्क जो बच्चे हैं उनके अधिगम में अभिभावक की भूमिका क्या होनी चाहिए? निषेधात्मक की, अग्र सक्रिय की, संवेदनात्मक की या उदासीन की। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो अग्र सक्रिय की भूमिका होनी चाहिए। बालकों को इस अवस्था में उचित निर्देशन चाहिए होता है, मार्गदर्शन चाहिए होता है। तो वही बात कहने का यहाँ पर मतलब है, अग्र सक्रिय रूप में जो है आपका भूमिका आवश्यक होती है। उन्नीस प्रश्न है बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? खेल के मैदान में, विद्यालय और कक्षा में, ऑडिटोरियम में या गृह में। बताइए कौन सा इनमें से सही होगा। तो आप क्या कहेंगे, संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से परिभाषित किया जा सकता है वो है विद्यालय और कक्षा। तो बी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही होगा। जैसे कक्षा में देखते हैं शिक्षण कार्य होता है, परीक्षाएं होती हैं, उनके माध्यम से बालक का जो संज्ञानात्मक विकास है उसको आसानी से परिभाषित किया जा सकता है। अगला प्रश्न बीस कह रहा है शैक्षिक विकास में मूल्यांकन का अर्थ जो है वो क्या होता है? कक्षा जो अभिलेख हैं उनका मूल्यांकन, छात्रों की प्रगति का मूल्यांकन, कार्य निष्पादन का मूल्यांकन या ज्ञान क्षमता का मूल्यांकन।
तो बताइए क्या यहाँ पर ऑप्शन सही होगा। देखिए जो शैक्षिक आपका विकास होता है उसमें मूल्यांकन किया इसलिए जाता है कि कितना आपको ज्ञान है उसका मूल्यांकन किया जाए। तो अभिलेख से कोई लेना देना नहीं, प्रगति से भी नहीं, कार्य निष्पादन का भी नहीं। डी वाला आपका ऑप्शन जो है वो यहाँ पर बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। कुछ हद तक बी वाला ऑप्शन भी सही है, पर डी वाला यहाँ पर जो है वो आंसर हो जाएगा ज्ञान क्षमता का मूल्यांकन, ये एग्जैक्ट आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा। अगला देखते हैं आपका प्रश्न 21 की कक्षा में विद्यार्थियों की रुचि बनाए रखने के लिए, इंटरेस्ट बनाए रखने के लिए एक शिक्षक को उचित क्या है? श्यामपट्ट का प्रयोग करें, चर्चा करना, कहानी कहना या प्रश्न पूछना। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो इंटरेस्ट बनाना है तो सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बच्चा ध्यान देता है। और एक और तरीका हो सकता है और वो है कहानी। कहानी से भी बच्चे इंटरेस्ट में काफ़ी बढ़ते हैं। पर यहाँ पर बात हो रही कक्षा की, तो विद्यार्थियों की रुचि बनाए रखना है, तो ऐसा नहीं कि आप हर चीज़ में कहानी लेकर चले आएंगे, क्योंकि कक्षा में पढ़ाया जाता है उसमें भी आपको इंटरेस्ट बनाए रखना है। अगर आप कुछ और टॉपिक पढ़ा रहे हैं तो उसमें भी अगर आप इंटरेस्ट बनाना चाह रहे हैं तो बीच-बीच में आपको प्रश्न पूछते रहना चाहिए ताकि बच्चों का ध्यान लगा रहे। तो ए वाला आपका यानी डी वाला आपका यहाँ पर ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा और वो उसी विषय वस्तु से संबंधित प्रश्न पूछते रहना चाहिए जो आप पढ़ा रहे हैं। तो ये आपका जो है वो छात्र भी सक्रिय रहेगा, शिक्षक भी सक्रिय रहेगा। 22 प्रश्न है, फ्रॉयड के अनुसार हमारे मूल्यों का आंतरिकीकरण किसमें होता है? अहम, इदम, परामहम, परिस्थितियों। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। तो सिगमंड फ्रायड के अनुसार व्यक्तित्व को जो इन्होंने स्पष्ट किया है वो मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन इन्होंने किया था। और जो यहाँ पर बात की गई है वो इन्हीं के सिद्धांत के अंतर्गत ही इन्होंने व्यक्तित्व के जो मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत है उसके दो संप्रत्यय बताए थे। एक था चेतन, अर्धचेतन और अचेतन, और एक था इदम, अहम और परम अहम। तो जो इनमें से पूछा गया है वो पूछा गया आंतरिकीकरण किसमें होता है, तो वो आपका होता है परम अहम में। ये सभी चीजें मैंने आपको एक एग्जाम्पल के जरिए बताई थी, अगर आपको याद होगा कि जो इदम होता है उसमें व्यक्ति की जो दमित इच्छाएं होती हैं वो देखने को मिलती हैं, उसकी तत्काल पूर्ति करने के लिए उसे प्रयास करने के लिए उकसाती हैं। परम अहम जिसको हम सुपर ईगो कहते हैं वो सामाजिक जो मान्यताएं हैं, परंपराएं हैं, उसके अनुरूप कार्य करने के लिए प्रेरणा देती हैं। और अहम जो होता है, ईगो जिसको हम कहते हैं, ये दोनों के बीच अंतःक्रिया करके व्यक्ति को एक वास्तविक जो स्थिति है उसका जो है उससे परिचय कराता है, ये आप कह सकते हैं। अगला देखते हैं आपका 23 संकल संकलनात्मक जो परामर्श है उसके जन्मदाता जो है वो कौन है? चार ऑप्शन है, बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। विलियमसन, थॉर्न, रोजर्स, इनमें से कोई नहीं। आंसर की बात करते हैं तो आपका बी वाला ऑप्शन थॉर्न जो है वो सही होगा। F C Thorne, F C Thorne इनका पूरा नाम है। और इस प्रकार का जो परामर्श होता है उसमें परामर्शदाता ना तो अधिक सक्रिय होता है और ना ही अधिक निष्क्रिय होता है। ये होता है आपका इसका मतलब। अगला प्रश्न, अधिगम निरोगिता वाले जो बच्चे होते हैं बहुत बुद्धिमान और परिपक्व होते हैं, बहुत सक्रिय होते हैं, लेकिन उनकी बुद्धि लब्धि कम होती है, या कुछ भी नहीं सीख सकते हैं, या अधिगम के लिए कुछ जो पक्ष होते हैं उनसे संघर्ष करते हैं। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो आप कहेंगे अधिगम जो निरोगिता वाले बच्चे होते हैं वो अधिगम के लिए कुछ पक्षों से संघर्ष करते हैं, ये आपका यहाँ पर जो है वो बिल्कुल सही होगा। अगला देखते हैं आपका 25 नंबर प्रश्न, एक शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? कक्षा में अनुशासन बनाए रखे, कक्षा में समयानुवर्ती होना, विद्यालयों की कठिनाइयों को दूर करना या एक सुवक्ता होना। कौन सा इनमें से सही होगा? तो आप कहेंगे जो भी कठिनाइयां हैं विद्यार्थियों की वो दूर होनी चाहिए, सबसे मेन इंपॉर्टेंट वही है कक्षा शिक्षण के दौरान। और भी चीजें जरूरी हैं जैसे अनुशासन बनाए रखना, समयानुवर्ती, सुवक्ता, पर ज्यादा जो आप कहेंगे सबसे महत्वपूर्ण पूछा गया है ना, तो ये आपका सी वाला ऑप्शन सही होगा। 26 प्रश्न है, आप एक अति सक्रिय बालक को कैसे सही दिशा में लाएंगे? उसे पहले पंक्ति में बैठाएंगे और उस पर कड़ी नजर रखेंगे, या उसे कक्षा में कोने में बैठने की जगह निर्धारित करेंगे, या उसे श्यामपट आदि साफ करने का काम देंगे, या इनमें से कोई नहीं। देखते हैं ना कुछ बच्चे होते हैं जो एक्स्ट्रा जो है सक्रिय होते हैं, तो उस तरीके के बच्चों के लिए सबसे बेस्ट तरीका ये होता है कि आप उसे उन्हें किसी काम में इन्वॉल्व कर दें ताकि उनका खुराफाती जो दिमाग है वो ना चले। इस तरीके से आप क्या कहेंगे, उसे श्यामपट आदि साफ करने का काम देंगे, तो यही आपका जो है यहाँ पर सही होगा। देखने में अटपटा लगता है कि ऐसे कैसे आप बच्चे को काम दे रहे हैं, पर यही एक इसमें जो आयोग है उसकी तरफ से आंसर भी दिया गया था कि बच्चे को आप किसी काम में जो है जो कि शिक्षण से ही संबंधित हो, ऐसा नहीं कि कोई ऐसा वैसा, तो उसमें आप जो है वो लगाएंगे। रीजन यही होता है कि जो अनुचित कार्य है उससे बच्चा दूर रहे, उनको ना करे, इसलिए जो भी उससे संबंधित कार्य हैं शिक्षण से संबंधित उसी में उसे आप उलझा रखते हैं। 27 प्रश्न है, ब्रेल लिपि और टेप रिकॉर्डिंग किसके लिए शैक्षिक प्रावधान के रूप में प्रयुक्त किए जा सकते हैं? श्रवण बाधित विद्यार्थी, दृष्टि बाधित, अस्थि बाधित या शारीरिक रूप से विकलांग विद्यार्थी। तो ब्रेल लिपि आप जानते हैं उनके लिए होती है जो देख नहीं सकते हैं, तो देखने के लिए दृष्टिबाधित विद्यार्थी, तो बस आपका बी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा और टेप रिकॉर्डिंग भी उसी में आ जाएगा। 28 प्रश्न है, आपको अपनी कक्षा में दो मंदबुद्धि बच्चे जो हैं उनको बैठाने के लिए बोला गया है, आप उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में ग्रहण करने से इनकार कर देंगे। प्रधानाध्यापक को उन्हें किसी और कक्षा में जो कि मंदबुद्धि बालक हैं उनके लिए विशेष रूप से चिन्हित है उसमें बैठाने के लिए बोलेंगे, या फिर ऐसे विद्यार्थियों को सिखाने की तकनीक सीखेंगे, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप सिंपल सा कह देंगे कि भैया देखिए विद्यार्थी जो हैं उनके रूप में ग्रहण करने से इनकार तो आप बिल्कुल कभी भी नहीं कर सकते, और बच्चे जो हैं उनको अलग आप बैठाने के लिए बोलेंगे बिल्कुल आप कभी नहीं कर सकते। ऐसा ऑप्शन सी वाला सही हो जाएगा, सिखाने की तकनीक जो है वो सीखेंगे। सेकंड लास्ट प्रश्न है 29, एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए, इसका अर्थ क्या होता है? उसके पास पर्याप्त धन संपदा होनी चाहिए? आप कहेंगे नहीं। उसका अधिकारियों के साथ उठना बैठना हो? बिल्कुल नहीं। उनका अपने विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए।
यही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, प्रसिद्धि से कोई लेना देना नहीं है, तो यही आपका सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। देखते हैं हमारा अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न। इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। इसके अलावा वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो, सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएगा, और टेलीग्राम चैनल से अभी तक ना जुड़े हो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सर्च करके भी Balaji Study Adda जुड़ सकते हैं। तीस प्रश्न है, इनमें से कौन सा सिद्धांत ये दर्शाता है कि अपेक्षित व्यवहार के सन्निकट सकारात्मक प्रतिक्रिया और पुनर्बलन के फलस्वरूप व्यवहारात्मक विकास किया जा सकता है? वाद्य अनुबंधन, शास्त्रीय अनुबंधन और ऑपरेंट अनुबंधन, सामाजिक अनुबंधन। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो सी वाला आपका ऑपरेंट अनुबंधन सही होगा या क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत ये दर्शाता है कि अपेक्षित व्यवहार का विकास सकारात्मक पुनर्बलन के फलस्वरूप होता है। ये सकारात्मक जो पुनर्बलन होता है ना, उसके द्वारा प्राप्त जो परिणाम होते हैं उन्हीं पर निर्भर करता है। सी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो सभी प्रश्न हुए हमारे समाप्त। अब एक प्रश्न आपके लिए भी, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, ये है आपका इस वीडियो का प्रश्न। इसी के बाद के जो प्रश्न हिंदी के कराएंगे उनसे से एक क्वेश्चन हमने पूछा है, इसका आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा कि इनमें से कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची नहीं है, आपको बताना है। और चार ऑप्शन दे रखे हैं, दिनकर, रवि, अंशुमाली और यामिनी। तो इन चारों में से कौन सा सही होगा, अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा। लाइव टाइमिंग दो है, दोपहर के तीन बजे, शाम के आठ बजे, तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं, प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज के में इतना ही रखते हैं और टोटल अपने प्रश्नों का स्कोर अवश्य बताइए करिए कि तीस में से कितने प्रश्न आपके सही रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।